वर्ल्ड कप दो हज़ार पंद्रह में किसी को नहीं पता चला कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन मैं पूरा वर्ल्ड कप इंजर्ड होके खेल गया। नी इंजरी थी, फ्रैक्चर हुआ था, मतलब बोन ही टूट गया था यार, मतलब मैं चल भी नहीं पाता था, इतना दर्द होता था। मैं
नी इंजरी के साथ एक लड़का अपने वतन के लिए दो हज़ार पंद्रह का वर्ल्ड कप खेल गया और कंगारुओं की धरती में सर्वाधिक सत्रह विकेट के साथ अपने काबिलियत का परिचय विश्व cricket को दे चुका था। परंतु उसके इस त्याग ने उसके cricket के अगले अठारह महीने छीन लिए। अठारह महीने बाद जब वो पुनः मैदान में वापस आता है तो कुछ बेहतरीन परफॉर्मेंस के बाद शुरू होता है उसका बुरा वक्त। व्यक्तिगत और पारिवारिक कला ने उसकी पहचान, उसकी शोहरत और उसका खेल छीन लिया।
बी सी सी आई ने बताया क्यों आपका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट रोका गया? आप ए प्लस खिलाड़ी हैं, कहीं ना कहीं एक प्लेयर की रेपुटेशन, उसका करियर, हर कुछ दाव पर लगता है।
देखो ना,
आज भारत की इलेवन नहीं बनती आपके बगैर।
कुछ दिन पहले मीडिया में जिसके काबिलियत के पर्चे छपा करते थे, अब उसके नाम का कलंक बिक रहा था। खेल पेश से लेकर क्राइम स्टोरी तक हर जगह उसके नाम और बदनामी के चर्चे थे।
वो मुझे फ्रॉड कर रहा है तो वो देश को भी फ्रॉड कर सकता है।
कभी भी अगर मेरे मन में देश को धोखा देने का सवाल आता है तो उससे बेहतर मैं मरना पसंद करता हूँ, ना कि मैं देश को धोखा देना पसंद करता हूँ।
मेरे
नमस्कार, आप देख रहे हैं the documentary, the documentary का special episode the epic comeback of Mohammed Shami. वक्त की इस परीक्षा में वो अपना सब कुछ खो चुका था। उसके उस बुरे दौर के बाद उसकी हिम्मत टूट चुकी थी। वो अंदर से टूट चुका था, क्योंकि जब दिन रात एक करके इंसान मेहनत से मुकाम को तैयार करता है और चंद मिनटों में उसका वो सपना उसके आंखों के सामने ध्वस्त होता है तो इंसान अंदर से दहल जाता है। अब वो हिम्मत हार चुका था, वो अंदर से बेहद रो रहा था। विश्व का सबसे बेहतरीन गेंदबाज बनने का सपना अब उसे सुसाइड की ओर लेकर के जा रहा था।
अब कोई माने ना माने, मैंने तीन बार सुसाइड का सोचा था उस पीरियड में।
सालों की मेहनत से बनाई हुई उसकी वो सल्तनत रातों रात नष्ट हो चुकी थी। लोग, मीडिया और हर जगह से उसे हेट मिल रहा था। इश्क में फना हो चुका वो इंसान अब अपने मोहब्बत के हाथों वो तबाह हो रहा था।
क्रिकेटर mohammed Shami की पत्नी ने उन पर सनसनीखेज आरोप लगाए हैं। आरोप है कि mohammed Shami के कई महिलाओं के साथ अवैध संबंध है और उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है।
क्योंकि आलिज़बा पाकिस्तान कराची की लड़की है, वो शमी उसे बुलाता है, उसके लिए रूम बुक करता है, उसके साथ रिलेशन करता है। शमी को पैसे वो क्यों दे रहा है? शमी पैसे क्यों? शमी को जब बी सी सी आई पूरी वाइट मनी देती है, बाय चेक देती है, तो ये कौन सा पैसा है? अल्लाह ना करे कि ऐसा कुछ हो, लेकिन हो भी सकता है। जब वो मुझे फ्रॉड कर रहा है तो वो देश को भी फ्रॉड कर सकता है। मेरे पास एविडेंस है।
उसके जिंदगी के वो दो साल उसे पूरी तरह झकझोर चुके थे। वो भूल चुका था कि वो है कौन, वो क्या करता है और आगे करेगा क्या। उसके जिंदगी का एक एक दिन अब उसके घर के चार दीवारियों में कैद था। ना तो घर से निकलना, ना ही किसी से मिलना। वो शख्स अब जिंदगी और मौत के बीच अब अपनी जिंदगी अपनी मोहब्बत से लड़ रहा था।
उस लेवल का स्ट्रेस हो गया था दिमाग में, बहुत ज़्यादा। मतलब cricket के बारे में सोच ही नहीं रहा था। मेरे रूम के अंदर मेरे घर वाले पहरा लगाते थे ये कुछ गलत ना कर ले।
अब पूरी दुनिया मान चुकी थी कि this is the end of the great Mohammed Shami, क्योंकि जो आरोप अब उस पर लगे थे उससे वो शख्स पूरी तरह तबाह होने वाला था। बट दुनिया वाज रॉन्ग, because वो बंदा वापस आया। बुरा वक्त सबकी लाइफ में आता है और ऐसा बुरा वक्त उसकी भी लाइफ में आया। ऐसे हालात में वो कभी रिटायरमेंट की सोचता तो कभी वापसी की।
Came to me and he said, uh, मैं बहुत गुस्सा हूँ एंड uh, मैं तो cricket छोड़ने वाला। Ravi said, गुस्सा है तो बहुत अच्छा है because you have a ball in hand.
लेकिन अब वो ठान चुका था कि अपन वापस आएगा, दुनिया को गलत साबित करेगा, अपन साबित करेगा कि मैं सही हूँ। उसने वापसी के लिए ताबड़तोड़ मेहनत करना प्रारंभ कर दी। वो वापसी के लिए ताबड़तोड़ मेहनत करने लगता है। हर दर्द को अपने एक नया नाम दे रहा था। मोहब्बत में मिले उन घावों को अब अपने नए अंदाज में पैगाम दे रहा था। उसने वापसी के लिए ताबड़तोड़ मेहनत की, घंटों घंटों तक मैदान में रहता, पसीना बहाता, क्योंकि अब वो ठान चुका था तो ठान चुका था। साल दो हज़ार अठारह उस पर लगाए गए सारे संगीन आरोप बेबुनियाद साबित होते हैं। अब उसे बी सी सी आई की ओर से क्लीन चिट मिल चुकी थी और एक बार फिर से उसकी टीम इंडिया में वापसी होती है।
ने mohammed Shami को क्लीन चिट दे दी है। अब mohammed Shami फिर टीम इंडिया में खेल सकेंगे।
फिर से भारत के लिए खेल सकेंगे mohammed Shami. बी सी सी आई ने कॉन्ट्रैक्ट में शामिल किया पत्नी के साथ।
गेंदबाज mohammed Shami को भारतीय cricket बोर्ड ने फिक्सिंग के आरोपों से बरी करते हुए क्लीन चिट दे दी।
ये है कि मुझे पूरा भरोसा था बी सी सी आई और एंटी करप्शन पे, क्योंकि जब मैंने कोई गुनाह किया ही नहीं है तो मैं इसमें गुनहगार साबित नहीं हो सकता।
I P L में उसके निराशाजनक प्रदर्शन के बाद उससे ज्यादा खेलने का मौका नहीं मिला, परंतु दो हज़ार उन्नीस के विश्व कप में सबसे कम वनडे में सबसे तेज हंड्रेड विकेट लेने का अपने नाम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देता है। अब ऐसे में वक्त आता है दो हज़ार इक्कीस, जहां पाक के खिलाफ मिली वो हार एक बार फिर से उसके कैरेक्टर में सवाल खड़े कर रही थी।
मैच में हार के बाद mohammed Shami पर ट्रोल्स खासा मेहरबान हुए। उन्हें गद्दार कहा गया, पाकिस्तानी इन टीम इंडिया कहा गया, गो टू पाकिस्तान कहा गया। जितनी घटिया गाली हो सकती है वो उनको दी गई।
And neither does Shami and neither does anyone else in the team. We stand by him fully. We are backing him two hundred percent.
दस विकेटों से मिली ये हार ना तो भारत को बर्दाश्त थी और ना ही शमी। लेकिन वर्ष दो हज़ार बाईस एक बार फिर से शमी ने शानदार परफॉर्मेंस दी। शमी के शानदार परफॉर्मेंस की बदौलत बुमराह की अनुपस्थिति में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप थी। टीम इंडिया के पेस अटैक की कमान अब शमी के कंधों में थी, परंतु सेमीफाइनल में मिली वो हार एक बार फिर से शमी को सवालों के दायरे में लाकर खड़ा कर चुकी थी। अब एक बार फिर से सेलेक्टर्स का उस पर से भरोसा उठ चुका था। टीम इंडिया अब खोजने लगती है mohammed Shami के रिप्लेसमेंट को। कई नए नए पेसर्स को ट्राई किया जाता है, लेकिन दो हज़ार तेईस के ओ डी आई वर्ल्ड cup से पहले शमी ने शानदार परफॉर्मेंस देकर एक बार फिर से सेलेक्टर्स को सोचने के लिए मजबूर कर दिया। और ऐसे में जब टीम डिसाइड होती है तो उस टीम में एक बार फिर से नाम होता है mohammed Shami का। शमी को शुरुआती चार मैचों में टीम इंडिया से बाहर रखा जाता है। उन्हें प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं मिल रही थी। एंड हार्दिक पंड्या की चोट और उस चोट के बाद जो हुआ, the rest is history. Shami ने सबसे पहले न्यूजीलैंड के खिलाफ चौवन रन देकर के पांच विकेट लिए, फिर इंग्लैंड के खिलाफ चार विकेट और लंका के साथ क्या हुआ ये तो इतिहास गवाह है। जो प्लेयर वर्ल्ड कप के शुरुआती चार मैचों में ड्रेसिंग रूम की कुर्सी गर्म कर रहा था, वही लड़का देखते ही देखते संपूर्ण भारत की एक सनसनी बन चुका था।
दो हज़ार पंद्रह के बाद इंजर्ड इंजरी के बाद से जो मैंने चेंज किया है और जो आज तक जो बोलते हैं लोग टू पॉइंट ज़ीरो, वहाँ तक का जो सफ़र मैंने तय किया है, मैंने ज़िंदगी में कभी इतनी मेहनत नहीं की थी। और बस एक ही चीज़ थी कि मैंने कभी गिव अप नहीं किया। मैं उस टाइम के बाद से जो लास्ट मैंने दो तीन साल काटे हैं, उसके बाद मैंने ठान लिया था गिव अप नहीं करना है, चाहे मुझे आ, मंजिल ना मिले, मुझे चाहे मुझे मेरा टारगेट हासिल ना हो, लेकिन गिव अप नहीं करूँगा।
उम्मीद है कि हमारी आवाज़ हमारे अंदाज में हमारी ये मैच स्टोरीज, ये मैच डॉक्यूमेंट्रीज आपको पसंद आ रही होंगी। तो प्लीज सब्सक्राइब करें हमारे चैनल the documentary को एंड हमें इंस्टा में भी जरूर फॉलो करिए, क्योंकि हमें वहां भी आपके प्यार की जरूरत है। तो हंसते रहिए, खेलते रहिए और देखते रहिए the documentary, हमारी आवाज हमारे अंदाज में।